Good morning students, today we are going to start lesson number 13 प्रायवाची शबद समान अर्थ बताने वले शबद प्रायवाची शबद कहे जाते हैं चितर देखकर वाक्य में रंगियन छपे, शब्दों पर ध्यान दीजिए रता बॉक्स में से उनके समान अर्थ शबद चुनकर वाक्या पूरे कीजिए आग, पेड, आँखें, बादल, पुस्तक, सूरज फर्स्ट पिक्चर है अगनी, अगनी पुवित्र होती है, अगनी का प्रायवाची कह है आग, आग पुवित्र होती है नेतर देखने की काम आते हैं, नेतर प्रायवाची आँखें, आँखें देखने की काम आते हैं किताब ग्यान का भंडार होती है, किताब में का प्रायवची पुस्तक ग्यान का भंडार होती है, सूर्या परकाश फलाता है, सूर्या का प्रायवची का है, सूर्या परकाश फलाता है, मेग पानी बरसाते हैं, मेग का प्रायवची बादल पानी बरसाते हैं, रिक्स छाया द नीचे लिखे प्रायवची शब्दों को याद कीजिए, यहाँ पर आपको कई परकार के प्रायवची दिये गए हैं, इनको आप याद कीजिए, यहाँ पर समरन रखने योग्य बिंदू, समान अर्थ बताने वाले शब्दों को समान अर्थी अत्वा प्रायवची शब्द क से कहते हैं जो आपने यहां पे पड़ा है समान अर्थ बताने वाले शब्धों को प्रायवची शब्द कहे जाते हैं आंसर नमबर वान नेक्स्ट मित्त तता वरिक शब्द के दो दो प्रायवची शब्द अनिल वायू निमिलिक शब्दों के दोदो प्रायवाची लिखिये जल, नीर, पानी, नदी, सरिता, सरित पमन, वायू, समीर, बादल, मेग, जलत घर, सदन, ग्रे, रातरी, निशा, रजनी वो विकल्पिय, MC के उस दिये गए शब्दों में से जो प्रायवाची नहीं है उस पर क्रोस लगाई है समुद्र का प्रायवाची है सागर और नदीश, समीर नहीं है प्रेम, अनुराग, प्रित्ती और राम नहीं है मित्र, सैचर, प्यार, दोस्त प्यार जो है मित्र का प्रायवाची नहीं है सूर्य, रकेश, भासकर और भानू और सूर्य का प्राइवाची रकेश नहीं है Question answer, do on your copy Short work, do on your book Thank you, have a nice day